लुक लाइक हमें इसी तरह की एक वबसाइट बनानी है विदन जो है 50 मिनट्स के अंदर आप घड़ी देख लिए अभी आड़ बज़कर हम 50 मिनट्स में पूरी वबसाइट लुक लाइक जिस तरह की वबसाइट है ऐसी वबसाइट हम बना देंगे ठीक है और आपको बना के भी हम दिखाएंगे और पूरे डूज़े उसमें एड्ट कार्ड करके सब चीज़ दिखाएंगे फरक यह रहेगा कि इसमें जो चीज़े बना ओ जाएंगे एक हम यहां पर सब्षाएंगे वैं उनके रहं मैं बता रहा हूं वह अगचा देसके तुक है तो मैं चलता हूं कि यहांद इक जो मैं एक क्रte कर लिया एक शबप्र रागर यहां पर मौरा सब बना लीर यहां यहां पर मेया सब्रॉन नहीन है यह इन सब के जो कांटेंट अगर हैं तो उसमें कोई यह नहीं हो था खराब नहीं होता वह बिल्कुल इजी तरीका सेट अप हो जाता है तो इसलिए यह सब चीज़ें आप यहां से डिलेट कर दीजे यहां पर एक पोस्ट में भी पोस्ट पड़ावा होगा वह हैलो के नाम से पोस्ट ह है यह आपको यहां पर दिखेगा है सबसे पहले आप यह वह अपरी वह जाए रिफ्रेश हो जाए यह सारे प्लगिन को मैं यहां से डिक्टिब कर देता हूं और डिक्टिब करके अगर आप रखना चाहें यह टू यह टू फिक्स के लिए प्लगिन होता है बड़ा कुछ भी नहीं बल्कि यह डमी की तरह को साथ दिख रही है अभी फिप्टी मिनिट्स के अंदर अंदर यह फूरी वबसाइट को हम यह कोमर्स की वबसाइट में तब्दिल को आप चाहें कि साथ इवेंटों मार्किट साथ इसको बाय कर लीजिए अगर आप लेना चाहते ह अच्छी नहीं होती है आप एक मर्तब खरीद लीजिए तो वही बैटर रहेगा इसका यहां पर अप्लोड पर आगए और अप्लोड पो थीम अप्लोड अप्लोड अब इसको यह एक्टिव कर लीजिए अगर आप लायर देखना चाहें लाट देख सकते हैं तो एक ग्रोस अच्छी यह आप साइट पर मत रखें कियोंकि यह साइट को बहुत स्लो करता है जो चीज़ें यूज नहीं होती है वह साइट पर रखेंगे तो साइट बहुत स्लो काम करेगा ठीक है इसके लिए आप इन सारी चीजों को हटा दीजिए यहां पर 11 प्लग इंस सारे प्लग प्लग किज़ें इसके बाद इसको एक्टिब कर दीजिए ठीक है यहां पर आप साइट को आक रिफ्रेश करके देखेंगे तो साइट का लूप जहें बिल्कुल चेंज हो चुका है ठीक है आप देख सकते हैं लूप इसका चेंज हो चुका है जो ग्रोस्री की जो लूप अब प्लाइंज इंस्टॉल होने के बाद आपको कल भी मैं ने बता है था और आज भी यह बता रहा हूं कि उसके उकोमर से करनी है सिम्पल है सेट अप जैसे मैं अभी इंडिया में हो तो मैं यहां पर इंडिया के कोडिंग सेट अप कर लेता हूं हैं आप जिससे अप अफगानिस्टान में था आप अफगानिस्तान की कोडिया उपसेट करना चाहिए कर सकती है जैसे मैं सब्सक्राइब आप अफगानिस्तान डाल देता हूं कोई इश्चु नहीं है अपनी हिसाब से जो भी इडर डालेंगे वह आप डाल सकते हैं कोई सब्सक्राइब इसको चोड़ भी सकते हैं इसको बाद आप क्लिक कर लिए आप यहां पे स्टेट वी मांग रहा है यह तो स्टेट वे देता हूं डैली कि यह हो गया डैली इसके बाद इस्टाल अब यह करन्सी भी चुछ करने कर रहा है करनसी बहुत जरूरी है कि यहां पर आगे से सब को आप सब कर सकते हमें यह सब चीज़ करना नहीं है आप बाद में करना चाहिए उसकी जो वेबसायट है उस तरह की वेबसायट हमें जो बनानी है तो वह हमें करना है। यहां पर यह भी इसको मैं skip कर देता हूँ अब यह पूरा e-commerce सेट अप हो चुका अलड़ी इसके बाद आप यहां पर डैमो इंपोर्ट करना चाहिए इंपोर्ट कर सकते हैं या फिर डैशूर्ट में जा सकते हैं तो आज की केस्ट में आपको डैमो इंपोर्ट कर रहे हैं य यहां पर लुक लाइन लुक अन फिन देख रहे हैं आपको इस टाइप की वैबसार्ड बनानी है तो व्लिकल सिंपल है आप क्या करें कि यहां से इसका होगा शॉप सेटिंग इंस्टॉलर पानल वेल्कम टू वन क्लिक इंस्टॉलर ठीक है यही पर इंस्टॉलर के नाम से रही है तो डिफरेंट इफरेंट इसका का रूल से इससे पहले जा हमने किया था इससे पहले का थीम उप्शन में जा कि हमने कर लिया तो एजी तरीकसा हो गया था बाट इसका यहां पर कुछ अलग दिखारा है तो यह जो हम काम करेंगे विश्में लिखाव को वेल्कम टुक टुक्ट वनेकल किसर बंदर को इसट आप अब मिनट्स सम पांट तो नोट make sure this is a fresh installation and while installer is running please do not refresh the page our notification will show after demo has installed ठीक है यह अभी यह का रहे है कि अभी हम रिफ्रेश होकर है नहीं करनी है जैसी यह demo इंस्टाल कर देगा तब यह notification देदेगा ठीक है तो हम तब तक के लिए यहां पर देख लेते हैं यह क्या का रहे है कि यह demo यह अलड़ी का इंस्टाल हो चुका है क्या वाल्ड़ा यहां पर मैं एक मरत बार रिफ्रेश करकर देख लेता हूं क्या खुश्रत सा है आप जैसे आपकी जो थीम है जिस तरह का थीम है कितने मिट लगा आप अगर आप घड़ी से भी देखेंगे तो जैसे यहां पर मैं देख रहा हूं यहां पर सिर्फ 11 मिट में यह काम अभी हो चुका है ठीक है आप लुक लाया फिल कर लिए इसका जैस आप करना चाहेंगे वही सेटब आप कर सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है तुक है यह सेटब आप कैसे करेंगे अगर होम पेज़ टू होम पेज़ प्रीज तरह सैटव करना हो तो आप यहां पर जाएंगे और पिजिन पर आने के बाद यहां पर आपको मिल जाएगा हम यह हो गया फ्रेंट पेज और फ्रेंट पेज का नाम से यहां पर और कोई है यहां पर सैंपल पेज एक है इधर एक है शॉप पेज यहां पर एक शॉप पेज का नाम से यहां पर शॉप पेज है और यह फ्रेंट है तो यहां पर फिलहाल जहे अभी होम पेज यहां पर एक ही है ठीक है अच्छा सौरी यह एक शॉप पे जो अलग है एक पे जालग है तो खर यह इस तरह किसा आप बनाना चाहें बिल्कुल इजी तरह बना सकते हैं इस तरह कि अगर आप होमपेज बनाना हो तो भी आप बना सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं आप इसमें बेल्डर तो लिक्ली चीज़ों को आप कर सकते हैं और करके अपना पतना बिस्नेस है अपना वर्क है आप उसको सेट अप करना चाहें ज temat कर सकते यह बस कि यहां पर एक चीजए प्रडॉक्ट्स पर नहीं दिख रहा होगा जिस प्रडॉक्स जो आउट ओफ इस्टोक प्रडॉक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् आप फिर जाके आप क्या करेंगे इसको यहाँ पर एक्सपोर्ट पर क्लिक करेंगे और एक्सपोर्ट पर क्लिक करके आप उस तरह की जो भी चीज है उस तरह का डाउनलोड अप्लोड कर सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है किसी भी दूसरे साइट में डालना चाहिए डाल सक कुछ नहीं, कुछ नहीं है, बिलकुल इजी है, आप इजी तरीके से चीज़ं इस्तमाल कर सकते हैं, और मैं आपको यह भी बता दूँ कि आप इसी थीम को यूज़ करके, आप बिक बासकिट की तरह से भी वबसार बना सकती हैं, ठीक है, लेकिन क्या है इसके लिए, आपको क बास्किट के तरह से तरह से तरह सकते हैं कोशिश किजिए अगर आप उस तरह की से बना लेंगे बिग बास्कीट की तरह से तो बहुत अच्छी बात है यह जिस सर्च वार हैं यह सारे चीज़ें इस तरह कि भी आप अच्छे सार करना चाहंगी इस तरह सो लूक एंड फिल आपके अपनी वैबसाइट पर बिल्कुल एजी तरह कर सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं अगर किसी तरह कि आपको प्रॉब्लम होती है तो आप बैंक पूब्त जब चाहें जिस वक्ट चाहें आप पूछ सकते हैं यहाँ पे देखिये कितना के इसका यह फांट काम धर रहे यह भी बहुत फास्ट है कि कहा पनो आπει्दर सलेंगे और यहां पर आपको आड़र करने का मौका मिल जाया यहां पर क्या कहा रहा है payment method invalid अब यह बोलना कि payment method invalid है तो payment method आप कहां set करेंगे यह भी आपको पता है यह आप जाएंगे e-commerce में जाएंगे setting पर जाएंगे मैं पता तो आपको सब कुछ है लेकिर आपको कहा है थोड़ा से प्रैक्टिस करनी पड़ेंगे जब थोड़ी से प्रैक्टिस कर लेंगे ना तो सारी चीज़ां यहां से डन हो जाएंगे यह मैंने cash and delivery मैंने आपन कर दी यहां पर जो भी आपन करेंगे उस सेटप करना पड़ेंगे हो जाएगा तो आप जैसे मैंने वह कर लिए आप यहां से करना पड़ेगा ठीक आप मैं इसको refresh कर लेता हूं पहले तो यहां पर आपको अब दिग गया होगा cash and delivery आ गया ना तो यह cash and delivery पर आप यहां पर क्लिक कर सकते हैं और इसका order दे सकते हैं देखिए आपका order यहां पर आ चुका है first order यहां से दन हो चुका है अब यहां से easy जरी कैसे देख सकते हैं अब यह order आपको देखना हो सिंपल है आप अपने यहां पर refresh करके अपने website पर देख सकते हैं और आ चुका अलड़ी हां इसमें कुछ technology है जो important technology है वह यह कि जैसे आपके यह थीम आ गया इस थीम को अगर आप चाहते ह आप बिलिंग कराएं तो बिलिंग जो आपके PDF में आए तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं याप अगर चाहें कि जो आपके पस order आ रहा है वह order जो है आपके बिल निकल जाए PDF की शकल में ताकि आप customer को दे सके simple है उसके लिए आप क्या करें आप plugin पे जाएं और plugin पे जा जाएगा यह आगया फस्ट ही में आगया यह plugin है यह e-commerce PDF invoice and packing list इसको आप इंस्साल कर लिए यह बहुत अच्छा है यह भी यह ठीक ठाक है लेकिन यह सबसे ज़्यादा बैटर है इसमें आप color अभी कर सकते हैं अपने logo अभी लगा सकते हैं और इसमें कहना में आप कोई modification कर करना चाहा है खुद से वह भी आप कर सकते हैं तो यह अगर आप premium यूज करते हैं तो बैटर है तो अगर आप अच्छे से setup करना चाहते हैं business तो उसके लिए premium ले लिए थोड़ा सा $5-$6 लगता है starting में बढ़ आप वो चीज़ें ले सकते हैं premium premium लेने के लिए आप event market से ले लिए ले लो खाना था तो हमने यह आपको बना के भी दिखा दिया और इकड़ी अगर चीज़ें यह जो मैंने आपको बताया है यह पीडिय एफ यह एक्स्ट्रा चीज़े और जान सकते हैं जैसे अब यह देख लिए यहां पर मैंने जो order किया था अभी उस आर्डर को मु करके इस को क्लिक किईए गा का बिल्ड रिडी हो जाएगा आपका जो ऊडर आया जाए है इसमें आपको डियान करना हो यहां पर लोगो लगा आपके कमपनी की इन्फर्मेशन लगाना हो तो आप अपने हिसाब से लगा सकते हैं नीचे कुछ बटामें लगाने तो इसमें कुछ sep Up करना चुए अपने बिल का वह सेट अप कर सकते हैं तो इस में बहुत सारे स्थें हो वह nun ने ले यह को मैंने सारे सिंज से आपको बता है कि आप पूरी-पूरी website को किस इस तरीके से आप डेमो इंपोर्ट कर सकते हैं विदन जो है 50 मिनट 40 मिनट के अंदर प्रूपी एक वर्फाइट डिजाइन कर सकते हैं अब बस यहां पर आपको क्या करना है आप अपना कंटेंट जो सारी चीज है उसको चेंज करना है आप वर्फाइट रेडी कुछ करनी की आपको नौबत नहीं आई को जाएट जाएट भी नहीं करना पड़ा तो खेर इजी चीज है अगर आप कोई सवाल हो कोई डाउट हो कोई क्लिरिफिकेशन हो तो आप बिल्गल पूछ सकते हैं